रह्मार रखेम आख्री लक्षर क्लीन थेयरम के हावाले से क्लीन थेयरम को जो उसका पूरूफ था वो आज इंशाला तलह पूरा हो जाएगा लक्षर 17 के अंदर क्लीन थियोर्म की हम बात कर रहे थे थोड़ा सा रिवाइस करा दूं ताके दो दिन दिनों का जो गैप है वह थोड़ा सा कवर हो जाए स्टेट्मेंट क्लीन थियोर्म की अगर हम सिंपली देखना चाहें तो बैगुलर एक्स्प्रेशन इस इकॉल टू फाइन आट्रोमेटा एंड देबोसर इंडिविजियल इकॉल टू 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 टरेशन ग्राफ इट मेंस अगर आप किसी एक तरीके से भी आपको लेंवुज की देफिनिशन आती है तो बाकी दोनों तरह से भी हो सकती है ठीक है अगर एक लेंवज को इन तीनों मेंसे किसी एक तरीके से define किया जा सकता है तो बाकी दोनों method से भी उसको define किया जा सकता है अगर वो regular expression से define हो रही है तो उसके लिए कोई finite automaton भी होगा transition graph भी होगा और अगर finite automaton है तो उसके लिए कोई ने कोई regular expression भी होगी और transition graph भी होगा दोनों एक ही तरह की languages को regular languages को represent कर सकते हैं जो languages regular नहीं होंगी उनके लिए क्या method होगा वो आगे की बात है ठीक है उनको किस तरह किस हम represent करेंगे फिलहाल तो यह चीज है proof strategies के अंदर हमने यह पहले क्या लिए प्रूफ का finite automata transition graph है एक पूरा और थर्ड पार था इस यह हम तग्रीबन मुकंबल करने वाले हैं थर्ड पार्ट की में थोड़ा सा आपको recap पेश कर दूं कि recursive definition regular expression की क्या थी उसी को लेकर उसी के corresponding हम finite automata को देखते हैं तो regular expression के अंदर हम क्या कह रहे थे कि individual letters और empty string regular expression बन सकते हैं तो हमने का ठीक है अगर हम individual letters और regular expression के लिए empty string के लिए finite automata पेश कर देते हैं तो इसका मदलब दोनों equal power में है step 1 तो equal power को होगा step 2 में कैसा हो सकता कि नहीं यानि regular expression को हम plus concatenation और star operation के जिरे combine करके हम expand करके उनको combine करके complex regular expressions बना सकते हैं तो क्या finite automata में भी ऐसा हो सकता है कि step 1 की चीज़ें तो आपने कर ली क्या step 2 भी उसी तरह से हो सकता है कि बहुत basic level कि finite automata को आप add कर सकें उनको आप concatenate कर सकें उनको आप उनका closure ले सकें क्लोजर का मतलब होता है clean star operation इसका करना प्रफॉर्म तो इसको clean star closure भी कहते हैं तो अगर ऐसा हो सकते तो इसका मतलब यह दोनों एक ही power के अंदर है तो हमने का जी ठीक है इसको देख लेते हैं असल में तो यही चीज़ बतानी है तो हमने step 1 को बड़ी असानी से बता दिया step 2 के अंदर हमने जो है इनके इडिशन को पढ़ा फिस step 3 में हमने इनके उसको पढ़ा concatenation को और आज जो last है वो है clean star closure इसकी property के वो भी satisfied करती है हमने पहले बात की कि हम parenthesis और plus operation को discuss नहीं करेंगे व्योंकि प्लस असल में basic level का operation नहीं है a into a star that is equal to plus तो अगर a into a star जानी closure और multi concatenation है तो इसका मतलब प्लस खुदी साबित है parenthesis सिर्फ यह जो brackets है parenthesis यह सिर्फ association जाहर करने के लिए होती है कि r1 प्लस r2 whole का मतलब है कि यह दोनों combine होके यह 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 एक entity है तो उसके लिए इस्तमाल होते हैं यह तो आफ finite automata के साथ भी कर सकते है brackets लगा सकते हैं तो इसको प्रूफ करने की जूरत नहीं है जो प्रूफ क देता हूं कि if r is a regular expression and there is a finite automata you can say fa1 that accepts exactly the same language that is that has been defined by r then there is a finite automata you can name it as fa2, fa3, fa4 that will accept exactly the same language that will be that will be represented by r star अगर कोई finite automata है जिसको आपने r उसको ही भी regular expression है आपने उसका नाम दिया है उसकी कोई भी explanation हो सकती है कोई भी expression हो सकती है तो r star के लिए भी एक fa बन सकता है जिसको आप fa2,3,4 कुछ भी नाम दे लें तो हमने कहा जी ठीक है हम इसको try कर लेते हैं हमें पता है algorithm का कि हम इसक के concatenation के और star के और उसमें algorithm के अंदर थोड़ा थोड़ा ही फ़रक है तो ये एक example आपके सामने screen पर let fa1 भी ये एक चोटी से example है आपके पास आपके पास एक वो है state है जो initial भी है और final भी है पिर आपके बस दो final states है और ये आपकी dead end state है well and good आगे चलते हैं जी देखिया algorithm इसका same वही है सिरफ हम थोड़ी सी change करते हैं हमने देखा होगा जो algorithm हमने addition के लिए use किया था कम अबिश वही algorithm हमने concatenation के लिए इस्तमाल किया हमें थोड़ी सी changes ये करने ही पड़ी के अंदर हमें दोनों tables को अलग तरह से join करना पड़ा एक दूसरी चीज़ ये के इनकी final states को decide करना algorithm का जो last part में वो जो था ना different था तो यहां भी ऐसे ही एक दो चीज़े होंगी बाकी same procedure है उसमें को इतना बड़ा फरक नहीं है अच्छा star operation का मतलब यह है कि जो भी string आपने accept किया है यानि for example AB whole star है तो इसका मतलब AB के बाद फिर AB फिर AB फिर AB फिर AB अब यह सब accept कर सकते हैं और empty string भी accept कर सकते हैं तो same यहां पर देखें empty string तो accept हो रहा है उसकी वज़ए यह है कि यह final state ही initial state ही final state है तो empty string का तो हमें कोई मसला ही नहीं है जर्रा बराबर भी अब यह है कि जब भी कोई string accept हो चाहे वो यहां पर इस वाली x2 state पर accept हो या x3 पर हो उसके बाद वो repeat भी हो सके तो repeat करने के लिए हम एक MTH चाहिए इन ही दोनों state से जो के first state पर जाएगा ताके repetition possible बना सके ठीक है तो यही बात जो मैंने क repetition can concatenate infinite strings of the same language so whenever we approach a final state we can go back to the starting state ताके iteration दुबारा से start हो जाएगा अब जितने मर्जी चाहें इसके iterations करके बड़े से बड़ा string भी generate कर सकें तो यहां पर x1 की सुरत में तो हमें इसकी जुरुरत नहीं है क्यों x1 खुद ही जो final state है यह initial state भी है तो यह तो पहले से ही initial के ओपर है ठीक है तो यहां हमें को मसला नहीं हमें असल में x2 से एक link चाहिए जो यहां x1 पर जाएगा औ अगर कोई string यहीं पर accept हो जाता है तो वह already first state के ओपर है कोई string यहां पर accept जाता है उसको first state पर हम ला सकें एक empty edge के जरीए उसको label कर दें एमटी है वैसी छोड़ दें ठीक है ताकि यह iteration दुबारा से start हो सके और अगर कोई string यहां पर accept और x3 पर तो तब भी आपको एक edge चाह करता है बलके empty string को भी generate कर सकता है means there may be no iterations at all आपने कुछ भी iterate नहीं किया आप गए जहां से शुरू होए थे बस वही हमारी destination सी empty string हमने जो है without any cost कुछ भी हमने read नहीं किया तो null string को हम accept कर रहे हैं तो उसके लिए first state को final state होना चाहिए यहां पर वह मसला पहले से solve है आपके प उस सुरत में हमको एक step algorithm का वो add करना पड़ेगा तो problem हमारा solve हो जाएगा इंशाला ताला ठीक है तो यहां पे तो चुके पहले से है इसलिए हमें कोई मसला ही नहीं है ठीक है हम truth tables नहीं देखे मैंने फिर कोई गलती किया जो मैंने पहले किया यह transition tables है मैं इसको truth tables लिख दे करके आपको बता दूंगा इंशाला कर लेता हूं तो कहते हैं कि हमने आपको पहले दो लेक्शर में आपने देखा कि जो detailed example होती है हमारी वह हम transition tables के जरी करते हैं लेकिन मैं आपको कहा था कि एक problem हम graph के जरीए भी करेंगे यानि finite automata ही की diagram के जरीए और हमने पहले कुछ किय आप जो मैंने जो practice question है जो टास्क थी है असल में original example को समझाने के बाद वो मैंने अपने toolbox के अंदर graphically solve की है बगायर transition table के भी लेकिन आज के lecture में slides के अंदर ही बूरे ताकि बच्चा refer करना चाहिए को of course मैं toolbox को share नहीं कर रहा ठीक है हम वीडियो में होगा लेकिन अगर बच the new finite automata we used two more tables as we used before ठीक है यहाँ पे तो tables ही होंगे यहाँ पे हम tables के बजाए diagrams को use कर सकेंगे ठीक है अच्छा हमें तो पहले चाहिए start state तो start state चुके finite automata के अंदर unique होती है तो को issues नहीं हमारी x1 ही start state है जिसको हमने z1 का नाम दे दिये क्योंकि यह हमारे पास convention है कि जो resulting automata हम इसको हम z1, z2, z3 इस series में हम उसको नाम देते हैं अच्छा लिए अब देखें when you are z1 sorry z1 यह x1 यह एक ही बात है और आप read करते हैं a आप कहां जाते हैं x2 ठीक है और x2 और x2 और x2 नहीं आप empty edge के जरीए क्योंकि reads आप कर चुके हैं अब आप जहां जहां पहुंच सकते है आप बता दें x2 पे भी और empty edge read करके वापिस आप x1 पे भी पहुंच सकते हैं तो it means x1 और x2 यह एक नई state बन जेंगी हमारी z2 के नाम से अच्छा अगर z1 से हम भी read करें तो हम सिरफ x4 पर पहुंचते हैं क्योंकि वो dead end state है तो वो कहीं और नहीं जाएगी तो यह बहुत simple अब हमारे पास देखें total states हैं 3 एक की transition table में entry पूरी हो चुकी है ठीक है तो अब हम z2 को देखते हैं z2 means x1 और x2 यह वाली चीज़ है x1 और x2 तो अगर हम x1 से a read करें तो हम कहां पहुंच सकते हैं x2 पे भी और फिर empty string लेके x1 पे भी और अगर आप x2 से read करें तो आप और बाद में आप वापस x1 पे आ सकते हैं उसका मतलब आप x1 या x2 पे ही रहेंगे ठीक है इन ही दोनों में से किसी एक के ओपर आप जाएंगे कहीं और नहीं जा सकेंगे तो it will create a loop z2 after reading the string a will remain at the same state अब देखते हैं b को read करेगा तो कहां जाएगा तो x1 और x2 दोनों को दे जाते हैं x4 पे ठीक है जी एक entry होगी हमारे पास और कहीं और नहीं जा सकते लेकिन सिरफ x1 को तो नहीं देखना x2 को भी देखना है तो अगर हम x2 से भी read करते हैं तो आप कहां जाते हैं x3 पे ठीक है लेकिन चुए कि x3 के बाद एक empty है तो इसका आप आपस x1 पे भी जा स states आपके पास 4 हैं और यहां पर total interest कितनी है आपके पास 2 तीसरी z3 की बारी है z3 का मतलब only x4 तो x4 का अगर आप यहां गोर से देखें a read करे तब भी दर रहता है b read करे तब भी दर रहता a dead end state है तो बहुत simple है इसका answer ठीक है यह को इतना मुश्किल नहीं था बारी आ जाती ह इसे आपके एडिए z4 की जड़ फॉर का मतलब क्या x1 भी शामिल है x3 भी शामिल है और x4 भी शामिल है तो हम देख लेते हैं कि z4 से हम a और b read करके कहां पूँच सकते हैं तो पहले तो हम देखते हैं z4 की division में x1 है तो हम x1 को देखते हैं तो एक्सवन से अगर हम यह रिड़ करें तो हम कहां पहुँच सकते हैं एक्सटू और फिर एच लेके एक्सवन तो आप एक्सटू और एक्सवन पर पहुँच सकते हैं त्रीक के जी एक्स त्री से कहां पहुंच सकते हैं यहां पर और अबढ़ हम इसको रिड करें तो एक्स फॉर पर पहुंचते हैं ठीक है जी और अगर हम शुरू में MTH पे गये यहां पे पहुंचए क्योंके कुछ रीड नहीं किया पहुंचता गये है रीड यहां पे करेंगे वो इसको शामिल नहीं करेंगे पहले से शामिल है कोई मस्नला नहीं ए रीड किया X2 X2 पहले सामिल है तो यह आजें एक X1 X2 X4 यह आपके पास एक नई इंट्री है Z5 के नाम से अगर हम Z4 को देखें कि B तो Z4 को अगर हम B रीड करें तो कहां पहुंचता है तो ठीक है जी Z4 की पहले इंट्री X1 X1 से B रीड किया तो X4 पर पहुंचे ठीक है जी दूसरी इंट्री X3 X3 से B रीड किया तो X4 पर पहुंच सकते हैं और इदर से भी X4 पर ही पहुंचेंगे ठीक है लेकिन इसकी एक और इंट्री भी है X3 और X4 तो इदर से भी इदर ही पहुंचता है A read کیا यहां पे पहुंचेंगे वापस यहां भी पहुंच सकते हैं यहां से A read किया इदर ही पहुंचेंगे तो 1, 2, 4 1, 2, 4 अलरेडी डिफाइन है तो Z5, Z5 ही पह रहेगा इट फिल बी ए लूप और अगर हम देखें B को देखें कि यह B read करके कहां पे जाएगा तो इसमें देखें X4 है तो वो B, X4 पर ही रहता है ठीक है और अगर हम X3 को देखें तो B read करके इदर आता है तो X4 ही आ गया और अगर empty यहां पे जाए और फिर आए तो तब भी X4 रहता है और तीसरा इसके अंदर कहता है X1 मैं दुबारा से इसको एक दफ़ा confirm कर लूँ 1, 2 और 4 1, 2 और 4 यहां से यहां से अगर हम भी read करते हैं तो आप X3 पे भी जा सकते हैं ठीक है, सही है, correct है तो हमारे पास चूँके यहां पे total states कितनी है 5 और यहां पे भी 5 की 5 define हो चुकी है और कोई नई state हमारे पास नहीं है तो extras को हम discard कर सकते हैं अब हमें यह देखना है कि final state कौन सी होंगी original के अंदर देखें X1, X2, X3 final state है तो जहां जहां भी X1, X2 और X3 है वो final state बन जाएगी ठीक है, सारी बन जाएगी सवाए dead end state है कोई उपर भी सारी थी तो easy है इसका answer बिलकुल इसको अगर हम draw करना चाहें तो हम इसको draw कर सकते है draw करना इसका easy है इसमें हमें यहां पे अब कोई मजीद step नहीं put करना अगर यहां यहां पे बाद दफा आखर में यहां शुरू में एक step करना होता है अगर initial state, final state नहीं है तो क्योंकि हमें खुद से उसको final state बना पड़ता है क्योंकि empty string भी accept करता है तो यह तो असल में मेरे खाल में easy है उसकी वज़ा यह है कि पिछले वाला method है हमने follow किया है कोई नहीं चीज़ follow नहीं की है पहले वाले के अंदर हम दो आटोमेटस को लिंक नहीं करते थे आप उसमें दूसरे वाले के अंदर लिंक करते थे तो तीसरे वाले के अंदर क्या होता था तीसरे वाले के अंदर कि हम उसको अपने से ही लिंक करते है हर फाइनल स्टेट को अपने इनिशल स्टेट से लिंक करते हैं बाकी प्रोसीजर सेम है प्रोसीजर के अंदर कोई फरक नहीं है तो ऐसी नहीं कि कोई नहीं चीज़ आपने सीखी है इस हवाले से हाँ अल्गोरिफ्म के अंदर जो थोड़ी बहुत चेंज है वो मैं आपको साथ साथ बता रहूँ तो यह हमारा सुलिशन हो गए अब एक एक्जेमपल है असल मैं तो आपको क्लास में करवानी थी आप लोग अच्छे बच्चे हैं थोड़ी सी बच्चों को मक्षन लगाना पड़ता है ताकि वो बात माने लेकिन मुझे यह अमीद नहीं है कि आप लोगों को जो है ना कुछ जादा आप लोगों की तारीफ करने की जरूवत है आप लोगो खुद से ही समयधार है माशाला अपना नफ़न अक्सान पहचानते हैं वीडियो बच्चों रोको इधर अगर समझ नहीं आया पिछला टॉपिक देखो ठीक है बच्चो फिर उसको समझो और जो एक्जेमपल अभी हमने पढ़ी है उसको रिपीट करो खुद से ठीक है अपने साथ इखलास करते हुए अपनी फिकर करते हुए ठीक है ना बच्चों और फिर इस क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करो इसको सॉल्व करने के बाद अगर आपका आंसर मैच कर दिया तो बहुत अच्छी बात है वेल अंगूड अगर नहीं तो इसको समझो ठीक है ना क्योंकि मैं इसको जारी बात है आप लोगों के लिए अगर लेकिन आप लोग इसको जितना खुद से करेंगे तो उतना आप लोगों कर स्किल लेवल भड़ता है ठीक है बच्चों तो इसको हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं टूल बॉक्स के अंदर टूल बॉक्स के लिए है इसको टूल बॉक्स के तोर पर इस्तमाल कर रहा हूं बसे तो एक वर्किंग एरिया है एक स्लाइड है जिसके अंदर आप के पास बहुत से टूल होते हैं आप उनको यूज़ कर सकते है अच्छ जी तो यह हमारे पास मेन आटोमेटर यह है जिसको हमने कनवर्ट करना है हमारे पास यह स्टार्टिंग स्टेट है यह दो इंटरमीडियर स्टेट है जिसमें से यह हमारे पास लेडन स्टेट है और यह हमारे पास क्या है फाइनल स्टेट है और हमें पता है कि हमने फाइनल स्टेट से शुरूवली स्टेट पे एक ठीक है यह empty edge है यह हम ले गए अज हम शुरूर करते हैं पहले तो हमें चाहिए यह पिछला अटोमेटर है बना हुआ यह एक state चाहिए जिसके अंदर starting state होगी तो अचाहिए यहां देखें आपकी starting state की तरफ incoming edge कोई नहीं है चीज़ें सिंपल है इससे अगली जो example मैं आपको कराऊंगा उसमें चीज़ें कुछ complex हो जाएंगी ठीक है न तो यह एक point मैं भी आपको बता रहूं यहां पे note कीजिए ठीक है इस point को अगर आगे लेक में आ जाएगी यहां पे क्या है यह starting state है यह x1 state थी ठीक है जी x1 state थी okay well and good अच्छे अब हमें आगे और state भी चाहिए बिल्कुल चाहिए कोई न कोई state तो बनेगी आगे बनेगी सही है ठीक है जी इसके अंदर भी है कुछ हमें नहीं पता तो अगर आप x1 से a read करते हैं तो आप कहां पहुंचते हैं x2 पे और कहीं नहीं पहुंच सकते हैं तो इसका मतलब यह आपके पास x2 है बहुत simple सी बात है और आपने read क्या किया a read किया easy हो गया अच्छा अगर आप यहां से b read करते हैं तो आप कहां पहुंचते हैं आप पहुंचते हैं dead and straight पे हैं that is x3 तो यह भी आप लोगों को define हो गया कि अगर आप b read करते हैं तो आपके पास एक dead and straight आती है जिसको आप x3 का नाम दे दिया और वो आपकी b read करने के बाद आ असान चल रहा है तो कोई मसला नहीं आया हमारे पास अलाम दो इल्ला अच्छा आगे क्या है एक state का तो काम पूरा हो गया क्योंकि यह state हमने इसके दोनों edges को draw कर लिया है इसको इसलिए वक्ती तोर पे मैं इसको color कर रहा है तो कि पता चले के यह हो गई इसको अब हम दोब यहां पर एक लूप चाहिए और जो लूप होगा हमारे पास एक आई ठीक है लेकिन अगर हम यहां से बी रीड करें तो हम कहां पहुंच सकते हैं हम देखें यहां से बी रीड करके x4 पर पहुंच सकते हैं और वहां से mth लेके x1 पर भी पहुंच सकते हैं इसका मतलब जो यहां से अगर हम b read करेंगे तो हम एक और state पर पहुंचेंगे नाम इसको क्या देंगे कि हम यहां से b read करके x4 पर पहुंच सकते हैं और हम टिया तो x1 और x4 दोनों पर हम इसको पहुंच सकते हैं और read हम कर रहे हैं यहां पर फिलाहल b चीज़ें बहुत simple simple चल रही हैं पिशले वाले की तरह जहां change होगी वह इंशाला मैं आपको बताऊंगा और असल सीखेना अभी हमने यही है कि जहां change होगी वहां क्या होगी ठीक है जो हमने example पहले solve की lecture के अंदर slides में उसके अंदर यह था कि starting state ही ending state थी तो कोई issue नहीं आया हमारे पास यहां starting state ending state नहीं है लेकिन starting state की तरफ को incoming edge नहीं है तो उस सुरत में भी हमारे पास कोई इतना बड़ा मसला नहीं आता है हम आखिर में इसके उपर plus लगा देंगे तो यह चुके थोड़ी सी variation तो है तो इस वरह से यह example है तीसरे example में variation ज्यादा होगी कि incoming edge भी होगा उस सुरत में क्या चीज़ होगी तो इंशाला यह तीनों चीज़े मैं आज ही आप लों के साथ इसी lecture के अंदर discuss करूँगा अच्छा यह हो गया हमारे पास तो इसके दोनों edges भी हमारे पास हो गए है चुके इसलिए इसको भी हम color change कर रहे है अब यह रहा कि X3 dead end है A read करें तब इदर आता है B read करें तब इदर आ रहा है और एक ही चीज़ है हमारे पास यह तो बहुत असान था simple था यहां A और B का लूप है चीज़ा नमदुल्ला असान हो रही है अब अच्छा इस यह भी हो गया अच्छा जी अब क्या रह गया हमारे पास अब यह रह गया हमारे पास यह state X1 और X4 यानि X1 और X4 यह दो वली states ठीक है एक यह वली यहां पे एक state है और एक यहां पे state है इन दो को हम अभी देखना चाह रहे है अच्छा यहां से अगर आप A रीड करें तो आप कहां पहुंचते है एक टू मेरे ख्याल में एक नई state बनानी पड़ेगी शायद हमें तो हम बना लेते हैं जी एक नई state अगर हम यहां से एक रीड करते हैं X1 से तो हम पहुंचते है एक टू रहेगा हमारे पास अच्छा और कहां पहुंच सकते हैं और तो यहां से कहीं नहीं पहुंचते हैं कोई MTH नहीं है ठीक है और अगर X4 से शुरू करें तो A रीड करते हुए हम X3 पहुंच सकते हैं ठीक है यह X3 लिख लेते हैं लेकिन एक दूसरी possibility है कि MTH को रीड किया और रीड करने के बाद आपने A रीड किया तो X2 पहुंच एक पहले से इंक्लूड है हमारे पास इसको इंक्लूड इसलिए नहीं करेंगे कि MTH हुआ अभी तक कोई रीड नहीं हुआ MTH के जरी आप पहुंच तो सकते हैं इन इंक्लूड उस वत करेंगे जब आपने व अच्छा B भी तो रीड कर सकते हैं हम यहां से तो X1 और 4 से तो अब 1 से हम भी रीड करते हैं तो मेभी नीड एनडर स्टेट हम देखते हैं जरुरत बढ़ती है कि नहीं 1 और 4 से 1 और 4 इससे हम क्या रीड करता हूँ जी भी रीड करता हूँ जी भी रीड करता हूँ एक्स 3 लेकिन read करने के बाद मैं MTS लेकर यहां भी जा सकता हूँ इसका मतलब x3, x4 और x1 तरतीब में भी आप लिख सकते हैं x1, x3, x4 वितना बड़ाश्यू नहीं है तो यह आपको एक नई stage चाहिए, पता नहीं stage बनाने का चकर कहां पर खतम होगा, अल्ला करे question complete हो यहां पर मजीद state ना बने हमारी यह हो गई अच्छे जी देख लेते हैं, अभी मजीद क्या करना पड़ेगा हमें तो पहले इसको consider करते हैं x2 और x3 को x2 और x3 को consider करते हैं अब हम इनको consider नहीं करते हैं अब हम consider करना x2 और x3 दर्म्यान वली दो x2 और x3 क्योंकि हम इस वली को देखना चाहरे हैं x2 से अगर हम a read करेंगे तो हम x2 पही रहते हैं और x3 से अगर हम a read करेंगे तो हम x3 पही रहते हैं इसका मतलब यह है कि इन दोनों states में हम कहीं पर निकल नहीं सकते मेरे खियल में हमें इसको थोड़ा सा move करना पड़ेगा इस तरफ ताके जगा बन सके यह main main काम तो हमारा होई गया है हमें एक loop create करना है यहां पर लेकिन यह loop होगा सिरफ a के लिए फिलहाल ठीके जी a का loop हो गया सही हो गया लेकिन वी भी तो read हो सकता है x2 और x3 से यानि इन दो दर्मयान वाली से तो अगर मैं यहां से b read करता हूं तो x3 पर ही रहता हूं ठीके तो maybe I need a new state तो देखते हैं कहां पर तक पहुंचते हैं x3 पर ठीके हम इसको कर रहे है x2 और x3 तो x3 को पहले मैंने देखा भी read किया x3 पर ही पहुंचा यह लेकिन x2 से अगर मैं भी read करूं तो मैं x4 पर भी पहुंच सकता हूं और उसके बाद mts लेके x1 पर भी तो यह सो दरब x1 x4 x3 x3 x1 x4 पहले से x3 1 4 3 4 1 ठीक है 3 4 1 यह 3 1 4 एक ही चीज़ पहले से define है जो चीज़ पहले से define है तो we will not reinvent the wheel ठीक है हम इसको जहां पर include कर देंगे with the label b b के label के साथ इसका मतलब यह state की जरूरत नहीं थी हमें ठीक है इसकी जरूरत नहीं थी हमारे पास यह state मकमल हो चुकी है तो लहाजा हम इससे फिलहाल वक्ती तोर पे बेगाम हो जाते हैं और अपनी अगली state की तरफ चलते हैं लास्ट वाली की तरफ अल्ला करे लास्ट हो x 1 3 4 यस वाली को छोड़ देना है बाकी तीनों इसके अंदर शामिल है तो देख लेते हैं जी एक के बाद कहा जाएगा और बी के बाद कहा जाएगा तो पहले बी को देख लेते हैं अधर ही रहे हैं तो एक्स थी तो है ही और एक्स 4 पे भी अब रह सकते हैं और एक्स 4 के बाद एक्स 4 के बाद करके यहां भी जा सकते हैं सेमतरब x 3 4 x 3 4 that is exactly the same thing तो यह लूप रहेगा हमारे पास ठीक है बी का बी यहां मुझे एजी लग रहा था इसलिए मैंने इसको क्रिएट किया मुझे लग रहा था कि ऐसा हो जाएगा अच्छा अब एक ही बारी है तो देख लेते हैं कि इन तीन स्टेट में दरम्यान वाली को छोड़के 134 तो ए ज x2 पर जा सकते हैं ठीक है x2 पर जा सकते है अच्छा और अगली बारी और कहीं नहीं जा सकते हैं तो x3 को देखते है x3 को देखा तो आप A read करके X3 पर यह आ सकते हैं सेम अच्छा और A read करके न तो X4 से A read करके आप X3 पर जा सकते हैं तो X3 तो पहले से मैं लिखा हुआ है लेकिन यह भी एक possibility MTH लेके जाएं और उसके बाद आप A read करें ठीक है MTH मैं यहां पर लेके गया और उसके बाद A read किया तो मैं पहुँचा X2 भी पहले से मजूद है यह state होगी है महरे पास इसका edge इस state तक बनेगा X2 X3 लेगा X2 X3 पहले से define है जो चीज पहले से define है उसको हम मजीद define नहीं करेंगे हम simply एक edge ड्रा कर देंगे यहां से है इसको level देंगे A का चीज़ी इसके दोनों edges भी पूरे हो गए है इसकी भी शुटी हो गई और यह तो अकेला था यह तो बिजा रहा हम इसको इसको इस्तमाल कर रहे है तो हमारा answer पूरा हो गए चीज़ी इस अलहम्दो लिल्ला answer हमारा मुकमल हो गया तो यह कुछ रिजल्ट बनेगा और स्लाइट के अंदर भी यह है कि यूर सुलूशन में लुक लाइक दिस ठीक है अचा हमने इन यहां स्टेट्स को नाम नहीं दिया चीज वह यह देखें यह स्टार्टिंग स्टेट है उसके बाद आप डी रीड करके डेटन स्टेट पे ज जा रहे हैं फिर बी से हम एक स्टेट पे और एसे दूसरी स्टेट पे जा रहे हैं और यहां दोनों इधर बी का लूप है यहां एक है और यहां बी है यहां यह जा रहा है तो ठीक है कि हम बेश एक ही डाइग्राम है जो हमने बनाई है ठीक है हमने यहां पर फाइनल स्टे हैं एक ये वाली और एक ये वाली तो सलूशन तो हमारे पास आ गया अच्छा यहां से एक और स्टेप बास दफ़ा किया रहता है बुक के अंदर भी किया हुआ है तो मैंने सिर्फ आपको यह समझाने के लिए कि आप कंफ्यूज नहीं कि बुक के अंदर वो रिजल्ट में द फाइनल स्टेट पर जाने के लिए आपको बी को रीड करना जरूरी है तो फाइनल स्टेट पर जाने के लिए जब उसे आपने बी को रीड किया और वहां से आप जितना मर्जी भी मजीद ले आएं एक बी ले आएं उसके बाद मजीद भी ले आएं कोई इशू नहीं है त लेकिन जब आप किसी final state पे आ गए हैं तो उसके बाद अगर आप A read करते हैं तो A के loop के बाद आपको ultimately आना B पे ही है वापस यानी B ही read करना है तो यहाँ पर देखें अगर आपने final state से A read किया है और आप उसको मजीद A read optionally कर सकते हैं लूप में आपको ultimately आना acceptance के लिए B ही है B को read करके यह तो इसको simplify करके इस form में लिख सकते हैं तो बुक वाले ने ये भी जिकर किया है और ये भी जिकर किया है ये से simplify करना को इतना बड़ा मसला नहीं है आपको थोड़ी से insight हो आप थोड़ा देखें कि इसकी working क्या है तो आप इसको simplify कर सकते हैं तो यह एक अलग topic ह लेगन बताना इसलिए ज़रूरी था कि बुक के अंदर है तो जो बच्चे बुक पड़े होंगे वो कहेंगे जी ये कहां से आगया और ये किस तरह है दूसरे के एक एक्विलेंट है तो वह मैं आपको यहां पर मैंने आपको बताया कि ये एक्विलेंट किस तरह से है अच चलो इन दोनों में से जो भी solution हो दोनों represent एक ही language को करते हैं को हमने कहा कि दोनों equivalent हैं आगे बढ़ते हैं तो कहते हैं एक issue अभी भी resolve होने वाला है कि empty को accept नहीं करता यह मैं पहले बताया था कि ये issue आएगा क्यूंकि originally automata के अंदर first state last state नहीं थी तो empty string को accept नहीं कर सकता और हमारे पास जो star होता है r star या कुछ भी हो किसी चीज का भी closure हो clean star closure तो वो empty string को भी accept करता है तो हमने का कि हम से चुंकि यहां पे incoming edge कोई नहीं तो हम यहां पर उसको plus लिख सकते हैं कोई issue नहीं है हमारे पास यह उसको accept करेगा मसला हमारे पास तब आएगा जब हम जब हमारे पास first state की तरफ को incoming edges होते हैं उस सूरत में issue आता है इस सूरत में issue हमारे पास नहीं आएगा तो as the initial state does not have any incoming edge so really no issues here simply declared it as a final state and the solution is ready यह सरफ हमने plus को add किया और यह विली diagram बन गई है यह diagram सेम है बच्छे बहुत ज़्यदा लकीर के फकीर होते हैं तो कहते हैं यह इस तरह बना हुए यह इस तरह बना हुए तो change है बिल्कुल change नहीं है तो आप intelligent बच्छे हैं यह यह issues आपसे class में ही थी लेकिन अब चुके class के अंदर में इसको कर नहीं रहे तो solve तो बैचारे teacher कोई करना पड़ेगा और बच्छे बड़ी खुशी से क्या कहेंगे जी कि यह question बड़ा असान था और solve हो गया और कुछ भी नहीं था इस question में लेकिन जब करने प्याओगे ना बच्छो जब पता चलेगा तो मेरे प्यारे बच्छो हिम्मत करो थोड़ी सी वीडियो रोको issue मैं आपको बता देता हूं solution की तरफ hint भी दे देता हूं फिर आप इसके खुद से try करो हो जाए तो बहुत अच्छा ना हो जाए तो इसी वीडियो के अंदर guide तो मैं करी रहा हूं आपको इन्शाला ताला ठीक है न तो देखें यहां पर एक issue है अगर आप simple यह करते हो कि यहां से एक यहां पर आजा तो बस यह closure हो गया language का अब चुंकि यह closure fa की form में नहीं होते है तो हमें वह algorithm का पूरा रन करना है ताकि यह fa की form में आ जाए तो हमारा काम चल जाएगा ठीक है यह constructive algorithm का असल में काम यह होता है कि जो property fa की वाइलेट होई है उसको ठीक कर देता है ठीक है तो अगर सिरफ इतनी बाद होती तो हम कहते है यह closure हो गया लेकिन मसला यहां पर यह diagram closure को रिप्रिजेंट नहीं कर रही उसकी वज़े यह है कि originally diagram के अंदर क्या है कि आप empty को accept नहीं कर सकते और closure के अंदर empty को accept करना पड़ता है आपने ठीक है इसको मैं plus कर देता हू इस से बड़ा क्या होगा बस simple सा हो गया solution अब भी solution पूर नहीं एमटी तक accept हो रहा है लेकिन आप देखें original language change हो रही है क्यों आपने जब यहां से read किया भी तो accept हो रहा है लेकिन original language में खाली यह accept हो रहा था नहीं अब खाली यह भी accept हो रहा है यह issues आते हैं उस वकत जब incoming edge होता है पहली state पे यहां एक यह incoming edge है और एक यह incoming edge है तो अब आपको इस state को split करना है दो states में एक x1 ही को दो states में आपने करना है split एक x1 नाम दे दूसरा को x not नाम दे दे आपकी मरदी है x not और x1 जो कि हम 1 से शुरू कर रहे हैं तो x0 यानि x not नाम देना में बड़ा feasible रह जाएगा आप चाहे तो इसको कोई भी नाम दे सकते हैं xw दे सकते हैं xe दे सकते हैं x4 दे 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 5 दे दे नाम से मुझे को issue नहीं चीज समझ में आनी चाहे है तो हमें इसको split करना है दो states में एक यही state होगी लेकिन initial state होगी एक यही state होगी initial state नहीं होगी तो यहाँ वीडियो रोके कोशिश करो खुद जो हो सकता कर लो थोड़ी से brainstorming हो जाए आप लोगों की ठीक है गलत कर लोगा ना ज्याद ज्यादा कोई मसला नहीं है कोशिश कर लो बुक के अंदर भी हर बंदे का दीन इमान अल्लाई ताला बेतर जानते हैं हम लोग नहीं बेतर जानते हैं तो इसको हम solve करते हैं इस उमीद के बाद के आपने इसको खुद से solve कर लिया ठीक है अच्छा अब यहाँ पर issue हमारे पास यह है कि हमारे पास इसको पहले हम थोड़ा सा change करेंगे और क्योंकि हमने first state को plus state भी बनाना है तो जब हम first state को भी plus state बनाएंगे तो उस वकित के बाद में हमारा काम चलेगा suppose यह हमने इसको plus state declare कर दिया ठीक है लेकिन जाहरी बात है उस सुरत में language change हो रही है उससे पहले हम एक काम करते हैं काम हम यह करते हैं हम इसको थोड़ा सा नए सीरे से construct करते हैं कि एक तो हमारे पास final state है जिसका नाम है x2 x2 और हमारे पास final state है और एक हमारे पास state है यह वाली जिसका नाम है हमारे पास x1 यह आपकी first state है आपने कहा और आप इसको final state बनाना चाहते है एकस one minus b है और plus b है फिलहाल मैं इनको इस form में लिख रहा हूँ आप समझे है कि यह plus minus दोनों को जाहर कर रहा है चलो अगर ज्यादा वो है तो हम इसको insert कर लेते हैं सिंबल plus minus का सिंबल मेरे पास तो कहीं होगा नहीं होगा तो equation पे जाके यह plus minus का सिंबल add कर लेते हैं ठीक है यह होगा हमारे पास यह नहीं हमने कहा था हम इसको split करेंगे दो हिस्सों में एक्स वन और दूसरी को हम नाम दे देंगे एक्स नॉट ठीक है यह अब एक्स नॉट भी असल में यही वाली स्टेट है और एक्स वन भी असल में यही वाली स्टेट है लेकिन यह non final स्टेट है और यह final स्टेट है हमने दोनों में फरक करना है ठीक है और यह फरक क्यों है मैंने आपको बताया कि language change हो जाती है अब हमने इसको split करके दो स्टेट में इसलिए split किया है ताकि हमारे पास ऐसा मसला न रहे अब देखें हमारे पास अगर हम कैसे language में change भी नहीं आना चाहते हैं ठीक है जी फाइनल स्टेट पर जा सकते हैं हम चले गए जी यह तो जी हो गया हमारे काउंट जी कोई मसला नहीं है एक स्टू के ओपर लूप आ गया जी यह चोटे-चोटे मसले है और लूप भी एक है यह हमने भी तब कोई language change नहीं किया फिर कहते है जी देखें एक्स टू से इस स्टेट पर एज बी के साथ वापिस आता है हमने गा जी ठीक है हम ऐसा कर लेते हैं एक्स टू से इनिशल स्टेट पर वापिस आता है लेकिन इदर क्यूं वापिस लेके आए यहां समझना यहां बच्चों इसको और समझो यहां हमने वापे सिनल गारे है हमने split इसलिए किया है कि इदर जो first state है वहाँ incoming edge कोई नहीं रखना भाई इसका दूसरा भाई इसका दूसरा clone इसलिए बनाए है कि वहाँ जितने मरदी incoming edge रख लो भाई हमें कोई issue नहीं है उससे इसको incoming edge द अच्छा अब चुंकि यह इसका भाई है तो अगर यहां से बी की तरफ जा सकते हैं तो यह भी तोसल में यही स्टेट है सब नॉन फाइनल स्टेट तो यहां से भी तो बी की तरफ हम जा सकते थे हमने का जी बिलकुल जा सकते हैं इसमें इसमें पूछने की क्या जरू होता है चले जाए आप तो अभी तक देखिए हमने language में कोई change नहीं की अभी तक ये है कि final state पर आप इस state से पहुंच सकते हैं P read करके तो इस state को हमने दो में split किया था तो हम दोनों से पहुंच सकते हैं इस से भी और इस से भी B पर final state पर A है हमने का जी ठीक है बिल्कुल है A का लूप है final state से आप इस state पर जा सकते हैं भी read करके हमने का जी बिल्कुल चले गए यहां इसलिए नहीं जाएंगे कि यह split करने का मकसद ही यही था कि first state की तरह कोई incoming edge नहीं हो जिसकी वरह से हमें problem आ रहा था language के change होने का ठीक है यह language change होने का issue book में भी बड़ी तफसील से बच्चों discuss किया हुआ है तो आप इसको book में भी एक दफ़ा देख लें ठीक है book बहुत दफ़ा बहुत help देती है book में अब काईदा string की example दे के बताया हुआ है कि यह string देखे पहले ऐसे था और ऐसे था अब read नहीं हो रहा language change हो रही है तो इन्शादाला काफी चीज़ें clear हो जाएंगी तो जहां तक इसकी बात है हमने language में कुछ change नहीं की इसकी बात है language में कुछ change नहीं हो इसकी बात है language में कुछ change नहीं यहाँ language में कुछ change हो रही है कि यहाँ initially आप A का loop रन कर सकते हैं आप बी पे वैसे भी जा सकते हैं और विजानी नंबर ओफ एस भी आप जा सकते हैं तो देखें इनिशियल याप बी के जरीए फाइनल स्टेट पर जा सकते हैं लेकिन एक आपने अप्शन नहीं दिया तो आपने कहा कि मैं एक लूप तो यहां रख सकता हूं अके के लिए कि एज इतना मेर्जी रिड कर लो लेकिन वहां रख सकते हैं न के याँ पर जब यहां से वापस आएगा तो ऐरीड करें फिर भी यहां से वापस आएगा रिट कर भी शुरू में भी तो हम कई ए रीड करके फिर बीब पर जा सकते तो लेंगूज तो चेंज नहीं करने इंकमिंग इस भी नहीं होता है यह लूप आउट गोइंग भी होता है तो यह तो यह यहां तो इंक्लूड नहीं कर सकते हैं तो हल क्या है सिंपल सा हल है हमारे पास अब यह हल क्या इसको समझो कि देखो आप initial state से बगएर कोई A read किये B पे जा सकते हो initial state से बगएर कोई A read किये B sorry final state पे जा सकते हो बगएर कोई A read किये और B read करके बगएर कोई A read किये और B read करके और अगर चाहो तो A के read करके चले जाओ तो चाहो तो देखो यहां से आओ एक ए रीड करके फिर चले जाओ चाहो दो ए रीड करो तीन करो चार करो पांच करो तो एक है यहां से दूसरा तीसरा चोथा पांचवा जितना मरदी करके चले जाओ तो अब पदा चला कि वाकी language change नहीं है हमने represent उसको दूसरी form में कर दिया है लेकिन हमारी language के अंदर कोई भी change नहीं आई है ठीक है उमीद है अब कुछ यह point थोड़ा सा समझ में आया होगा तो book के अंदर भी यह चीज एक्स्प्लेइन है book के अंदर थोड़ी सी ज़रा मुश्किल तरह से explain है ठीक है सिर्फ इसलिए नहीं कि हमारा course खोड़ा रुक जाए क्योंकि हमने course की रफ्तार तो पहले ही बहुत से जो है ना slow की हुई है यह हमारे originally मेरे ख्याल में total पंदरा लेक्चर है sorry 13 लेक्चर थे जो आज गालिबन 17 लेक्चर है मसला वह लेकर आओ जो वाक्य मसला हो इन्शातला मुशको solve करेंगे मैं आप लोगों के साथ रहूंगा ठीक है लेकिन ऐसा ना कि वह मसला लेकर आओ जो असला सॉल्फ करने वाला था ही नहीं तो उस पर दुख होगा ठीक है अच्छा इसको हमने कनवर्ड कर लिया इसमें लैंगूज में कोई चेंज नहीं है इसकी क्राज़ते चुटी तो कि अब इसकी दुरौत ही नहीं है अब असल चीज तो यह है इसको हम यहां पर रखने के बड़ जाए इसको कॉपी करके इसका इमेज बनाता हूँ यहां पर यह इमेज बनाने का फायदा यह अब यह चीज़ें कराब नहीं होती है और यह जगह पर यहां रहता है भी हमें तंग भी नहीं करेगा और हम इज़िली अपने काम करते रहेंगे अब आप इसके ऑपर और इसम अप्लाई कर सकते वालगा और इसम अप्लाई करना तो बिल्कुल वही जो आप पहले से काम करते आ रहे हो इतना बड़ा कोई इश्यू है नहीं उसमें लेकिन चुके इसमें भी ग्राफ थोड़ा था आखिर में सिंप्लिफाय होगा इसलिए मैं इसको सॉल्फ कर रह देखेंगे तो एक्सवन को अगर हम देखें यह स्टार्टिंग स्टेट है हमारे पास ठीक है इसकोब जड़ा नाम देदो कुछ भी देदो फिलाण हमने इसको एक्सवन ही नाम दिया और यह हम रपास फाइनल स्टेट भी है इससे ए रीड करके हम जाते हैं एक्सजीरो प इसको डाइग्राम को ऐसे ना हो कि हमें असानी के बज़ाए काम हमारा बढ़ जाए हम तो काम अपना कम करना चाह रहे हैं यह लेबल शेबल भाई आजो साइट पर अच्छे जी अच्छे बच्छो यूनिवस्टी की पॉलिसे के मताबक इसरार हो रहा है कि हमें आपके साथ कोई यह हफ़ते में एक जूम का सेशन रखना है तो मैं इन्शाला ताला कोई ऐसी स्लॉट देख के जिसमें दोनों क्लास हैं वेरेबल हूँ तो जूम के जो हैना को पूरा करना भी जरूरी होता है तो हम स्टार्ट करेंगे स्टार्टिंग स्ट्रेट से स्टार्टिंग स्टार्ट किया इससे एरीड कर सकते हैं पिलकुल एरीड कर सकते हैं तो एरीड किया एरीड करने के बाद हम कहां जा सकते हैं एक्स जीरो पे तो ठीक है एक्स जीरो पर हम जा सकते हैं सही है और इससे हम भी रीड करके कहां जा सकते हैं एक्स टू पर और सिरफ एक्स टू पर नहीं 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 देखें हमने एक स्टप यहां पर छोड़ दिया स्टप हमने क्या छोड़ दिया कि हमारे पास सबसे बुनियादी स्टेप ही हमने छोड़ दिया पैसे पता है यह फाइनल स्टेट है वहां से एक एम टी एज जाता है पर फर्स्टेट पर ठीक है यह जरूरी है इसलिए हमारी लेंग्विज यहां पे घलत होने लगी थी ठीक है और यहां सही जरुवत नहीं कुई यह पहले सही है तो A रीड करके हम X0 पर क्या हमने लिख दिया और जब हम B रीड करेंगे तो B रीड करके हम किसी स्टेट पर पहुंचेंगे और उसको भी हम कोई नाम दे देंगे B read करके हम कहां कहां पहुंच सकते हैं B read करके हम X2 पे पहुंच सकते हैं और उसके बाद MTS read करके X1 पे पहुंच सकते हैं तो इसका मतलब हम X1 पे भी पहुंच सकते हैं और X2 पे भी पहुंच सकते हैं ठीक है यह होगा हमारे पास यह A read करके और ये भी रीट करके इसी है बिल्कुल इतना बड़ा मसला नहीं है अगर पिछले दो लेक्चर लिए है तो constructive algorithm को run करना तो मसला भी होना नहीं चाहिए अच्छा जहां तक X0 की बात है X0 हमारे पास जो है उसमें यह क्या है हमारे पास के A को read करके आप उधर ही रहते हैं और कहीं नहीं जाते हैं आपको एक loop चाहिए A का और कुछ नहीं चाहिए A का loop आपने यहां पर रखा और A कर दिया यह तो simple है लेकिन यहां से अगर आप भी read करते हैं तो आप कहां कहां पहुंच सकते हैं यह question है X0 से जब आप भी read करते हैं तो आप X2 पर पहुंच सकते हैं और फिर without reading any agent without any cost आप X1 पर भी पहुंच सकते हैं तो X1 और X2 पर पहुंच सकते हैं X1, X2 यह है पहले से define है तो हमारा काम असान हो गया अब भी read करके यहां पहुंच सकते हैं यहां पहुंचके हैं सही हमारे पास यह स्टेट पूरी हो चुकी है हमारे पास और इसके दोनों एडिस हमने डिफाइन कर लिए अब आरी आ गए इसकी चरी एक्स वन और एक्स टू की तो देख लेते हैं इसको भी कि इसके लिए कोई नई स्टेट बनती है के नहीं इसके रिजर्व में रखके देख लेते हैं फिर इसकी जुरुवत पड़ी तो रख लेगे नहीं तो इसको पिर रिमूफ कर देंगे तो एक्स 1 और एक्स 2 तो से अगर और अगर आप x2 से a read करते हैं तो आप x2 पे भी पहुंच सकते हैं ठीक है और without जब read करने के बाद mth को लेते हुग x1 पे भी पहुंच सकते हैं तो x1 तो आपको नई state की जुरूरत थी क्योंकि इसमें तीन है कोई ऐसा combination पहले मुझूद नहीं है तो हमें पता चला कि हमें इसकी जुरूरत है ठीक है जी यह तो हो गया यहां से आप a read करके यहां पे पहुंच सकते हो अच्छा लेकिन इससे अब b read करके कहां पहुंच सकते हो हम यह देखते हैं x1 और x2 से x1 से b read करके आप कहां पहुंच सकते हो यहां पे x2 पे और फिर empty edge लेते हो वापस x1 पे तो x1 और x2 तो x1 और x2 देख लेते हैं जी इसको दुबारा नई state की जूरत पढ़ सकती है x1 और x2 यह तो अगर हम यहां से b-read करें लेकर अगर x2 से b-read करता है तो अब x0 पे पहुंचते हैं x0 तीन यह तीनों की तीनों पहले से मुझूद हैं यहां पे इसका मतलब यह edge A के लिए भी है और B के लिए भी है तो कोई issue नहीं है हमारे पास अच्छा अब हमारे पास आ गया है इसके दोनों edges हो गया ठीक है दोने edges हो गया यह रह गया अल्ला करें यह कोई नहीं स्टेट ना मनवाए लागर हम बहुत लंबी हो जानी है हम चाहते हैं question जिल दिली खतम करते हैं class का time भी हो रहा है अच्छा 012 यहानि सारी की सारी स्टेट रामिल हो गई चलो जी तो अगर यहां से हम a read करते हैं तो x0 पर पहुंचते हैं ठीक है और यहां से a read करते हैं तो इधर ही पहुंचते हैं यानि x2 पर पहुंचते हैं लेकिन x2 पर पहुंचते हैं गवाद A के लिए तो loop आएगा यहाँ पर A के लिए तो आएगा loop B के लिए देखते हैं B के लिए क्या होगा तो तीनों को देख लेते हैं बारी-बारी B से कहाँ पहुन सकते हैं दे Muss in अगर आप इसको देखें B से कहां पहुन सकते हैं x2 पर पर यहां पर यहां पर भी आएगा तो इसके भी चुंके दोनों हो चुके हैं इसलिए अब इसकी जरूरत नहीं है तो यह आपका अंसर हो गया इस क्वेस्टन का ठीक है लेगे इस क्वेस्टन का हमने किस तरह टेक्निकली डील किया है यह आप लोगों ने देखा है सही है तो इसको जहन में रखिएगा बाद जफ़ चीजें टेक्निकल होती है अलगारिफम के अंदर थोड़ी बहुत चैनिज होती है बाकी वही है अब सीरो नहीं बनेगी यह भी हमारी यह तो हमारी इनिशल भी और फाइनल भी है जो नाम देना है अपनी मरदेश के तो हमें कोई शुन है यह एक्जंपल मैंने की क्यूंडिसकस इस लिए कि कि हमारे पास यहां इसको सिंप्लिफाइए करना होगा बहतर होगा चु़कि आप द इदर जाते हो तो उसके बाद वापिस नहीं आ सकते हैं आप यह जो स्टेट है ना असल में यह असल में वो स्टेट है जिसके जहां से आप वापिस इदर नहीं जा सकते स्टार्टिंग की तरफ यह इस तरफ नहीं जा सकते ठीक है आप इसके आगे भी जाओगे तो वो भी ड देट है मारे पास ठीक है इसको मैं और फॉर्प weniger बताता हो ये भी ड hearts straight है और ये भी intent state है मतलब आप यहाँ पे चले गए जो मंत अब यहां आप आप यहाँ बछले गए जो रीड करना था आप ने कर लिया एक भी यहां ए एस्टार भी ठीक है तो असल में A star B की ये language है तो आप यहां पर पहुंच गए इसके बाद यहीं string खतम भी हो सकता और आप चाहो तो एक A extra एक A या B extra read कर सकते हो पिर खतम हो जाएगा यहां दूसरा या तीसरा या चोथा तो देखा जाए तो अगर हम इसको simplify करें तो अगर हम loop इधर ही लगा दें यहां पर तो मकसद पूरा हो जाता है क्यों यहां पर string end हो सकता है तो ठीक है इसके बाद आगे जाना तो optional है na string end होने के बाद चाहे अगली plus state है आप चाहो तो एक A भी read कर लो दो कर लो तीन कर लो चाहो तो इधर ही खतम कर देते तो इसका मतलब यह आगे वाला portion सारा हमारे पास optional है तो इसको आप इसके बगेर भी आपका काम चल सकता है तो आप इसको इस form में लिख दोगे तो आपका question तब भी रहेगा तो चीज अगर simplify हो सके चोटी मोटी बहुत complex simplification इस वाद आपसे मांग भी नहीं रहा हूँ तो आप उसको simplify जरूर कर दो ठीक है ना इसका answer अब यह आगया हमारे पास ठीक है तो problem असल में क्या थी जब final जब first state को final state बनाना मारी मुझबूरी है लेकिन उससे language change होती है उस वकत में जब incoming edges होते हैं हम उसको split करते है split करने के बाद नया shape आती आटोमेटा की जिसको हमें दुरूस करना पड़ता है तो अब assignment no.2 आपकी पूरी होगी क्योंकि उसमें एक question इस part का भी है इस question की अच्छी खासी assignment की weightage है बच्चो वेटे इस वाजा से है के तीन main बड़े-बड़े question है उसको पूरा उसको solve करना है सिर्फ mcq type नहीं है ठीक है उसकी weightage भी ज्यादा होगी अच्छे तरह कि इसको कोशिश करो और अब इसको करना कैसे instruction यह है कि आप इसको चाहिए excel में table बनाके solve करते हो powerpoint में करते हो जो भी करता अब इसको rough में solve करते हो जो भी कर लिया उसके बाद मुझे output में चाहिए क्या मुझे transition table चाहिए और tables की definition वाला table चाहिए यह दो table मुझे चाहिए यह दो table चाहिए और इस इन दो tables के बाद मुझे यह वाली diagram भी चाह ठीक है एक तो मुझे चाहिए क्या यह वला टेबल और एक मुझे चाहिए यह वला टेबल और उसके बाद मुझे यह चाहिए डाइग्राम ठीक है अब यह आपने रफ में किया है टेबल के जरीए किया है इस तरह डाइग्राम के जरीए किया है कम असकम दो-तीन मैसट मैंने आपको बताएं वो आपकी मर्दी है हमें तो सिरफ काम चाहिए तो मुझे उसकी फाइल के अंदर वर्ड की फाइल के अंदर question number question की डायग्राम उसके बाद ये दो states और उस state से पहले अगर कहीं जिस तरह ये वाला question है तो इसके अंदर हमने link किया हुआ है तो वो linkage कैसे थी कहा लिंक हो रहा है जिसकी बेस पे आपने ये tables बनाए है algorithm run करके वो उसके बाद जो resulting diagram है वो ठीक है और अगर इस तरह के question है जिस तरह आज आया तो उसके अंदर अगर वो बहुत आसानी से simplify हो सकता है तो ठीक नहीं तो वो optional है और इसको कैसे handle करेंगे आप इस diagram से जो मैंने ये diagram बनाई है ये आपने बना के देनी है और थोड़ा स बुक में लिखा हुआ है बार बार उसको पढ़ें उमीद है समझ में आ जाएगी इसका मकसद यह कि आप लोगों का थोड़ा से caliber बढ़े आप लोगों को चीज समझ में आना जो है ना शुरू हो जाए तो उमीद है आप लोगों को समझ में आ गई होगी तो बच्चों को बता दी हैं उसको पढ़ लो किसी किसम का मसला हो बच्चों पूछ लो और हमें जूम का सेशन भी रखना है तो अपने कुछ क्वेस्टन आंसर वहां के लिए रख लो ठीक है लाफिस बच्चों